हेलो स्टूडेंट, मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। तो यहां पर मैं आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं कि आपको आपका असाइनमेंट का क्वेश्चन कहां से और कैसे मिलेगा। तो यहां पर आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको Nalanda Open University गूगल में सर्च करना है। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि स्क्रीन पर मैंने सर्च करके रखा है। उसके बाद आपको वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप का क्लिक करेंगे आपको इस तरह का जो है पेज खुल जाएगा। ये Nalanda Open University का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर जब आएंगे तो आपको एक चीज़ दिखाई देगा। यहाँ पे लिखा है स्टूडेंट कॉर्नर्स। जो यहाँ पे स्टूडेंट कॉर्नर लिखा हुआ है, इसी पे आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको नीचे तरफ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लियरली आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। आप जूम कर दिया है मैंने, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा होगा कि असाइनमेंट क्वेश्चन फॉर सेशन 2020 से 2021 फॉर एनुअल एग्जामिनेशन 2021। तो यहाँ पर सभी सब्जेक्ट का, जितने भी सब्जेक्ट हैं, बीएससी है, एमएससी है, इंटर है, सभी सब्जेक्ट का और सभी कोर्स का यहाँ पर असाइनमेंट आपको 2020 से 2021 सेशन का मिल जाएगा। यदि आप नए सेशन के हैं, यदि आप 2021 और 2022 के स्टूडेंट हैं तो आपको घबराना नहीं है, आपका भी असाइनमेंट का क्वेश्चन यहीं पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो चलिए हम इसको क्लिक करके देखते हैं कि असाइनमेंट दिखता कैसे है और उसको डाउनलोड कैसे करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नया पेज खुल जाएगा। मेरा थोड़ा इंटरनेट स्लो है तो टाइम लग रहा है। देखिए ये पेज खुल चुका है। अब यहाँ पर ये जूम था, वो आप जूम आउट करेंगे तो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छा से दिख सके कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एमसीए, नीचे से आप देखिए यहाँ पर एमसीए है, बीएससी है, बीकॉम है, पार्ट वन हो, टू हो, थ्री हो, सभी का यहाँ पर असाइनमेंट दिया गया है। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं आईए, आईएससी, आईकॉम या फिर जो भी सर्टिफिकेट वाले कोर्स हैं, सबका यहाँ पर असाइनमेंट दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग एक तरह से एग्जांपल ले करके एमएससी पार्ट वन का असाइनमेंट चेक करते हैं। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। देखिए जब मैंने क्लिक किया तो एक नया पेज खुलेगा और यहाँ से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया जाता है। अब यहाँ पर आप ओपन पर जब क्लिक करेंगे तो आपको आपका पीडीएफ जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। चलिए हम इस पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं। ये पीडीएफ हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब हम इसको पीडीएफ व्यूअर से इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर पासवर्ड लगा हुआ है मेरा, तो इसको आप जब डालेंगे आपका भी लगा होगा, तो इस तरह से आपको क्वेश्चन दिखाई देगा। उसके बाद आप यहाँ पर अपने सब्जेक्ट वाइज पर आप जो आपका सब्जेक्ट है उसके अनुसार से आप यहाँ पर आप अपना क्वेश्चन क्लियरली देख सकते हैं। आपका जो भी सब्जेक्ट है उसका यहाँ पर आप क्वेश्चन असाइनमेंट का देख सकते हैं और उसको आप गूगल से या जो आपको स्टडी मटेरियल दिया गया है उससे देख करके आप क्लियरली बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि असाइनमेंट ज़्यादा से ज़्यादा पेज लिखिएगा, अच्छा लिखिएगा, तभी आपको फुल मार्क्स मिल पाएंगे। तो मुझे लगता है कि असाइनमेंट से रिलेटेड जो भी डाउट था आपका वो क्लियर हो चुका होगा। कोई अदर डाउट है तो हमसे पूछिए, डाउनलोड करने में दिक्कत हो रहा है हमसे डिस्कस कीजिए। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ मैं आपसे डायरेक्ट बात करूँगा और आपके जैसे बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ पर है तो आप उससे भी हेल्प ले सकते हैं। यही जानकारी आप सभी लोगों के साथ शेयर करना था। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you, signing off.